सब्सक्राइब करें rkdrawing classes को और ये बेल आइकन भी दबा दें।
प्यारे बच्चों, आज आपको इस वीडियो में कक्षा 8वीं की ड्राइंग की पुस्तक कला सेतु से ज्यामिति का क्वेश्चन नंबर 5 वृत्त के अंतर्गत एक नियमित षट्भुज की रचना करें, ये वाला सवाल आपको इस वीडियो में बनाना सिखाया जाएगा। तो इसके लिए बच्चों आपको क्या करना है, सबसे पहले एक वृत्त लेना है। जो मैंने ये वृत्त लिया हुआ है जिसका केंद्र ओ लिया है, तो ये इस तरह से आप कुछ दूरी की त्रिज्या लेते हुए इसको वृत्त को खींच सकते हैं। वृत्त के अंतर्गत हमें एक नियमित समषट्भुज की रचना करनी है बच्चों। तो नियमित सम नियमित षट्भुज का अर्थ होता है कि ऐसी षट्भुज जिसकी सभी भुजाएँ और सभी कोण समान हों, हमें ऐसा षट्भुज बनाना है। तो जो ये त्रिज्या बच्चों हमने ली है, जो ये वृत्त खींचते हुए जो हमने त्रिज्या ली थी, आप भी जो ये त्रिज्या लेंगे आपको प्रकार इतना का इतना रखना है और यहाँ पर आपको एक बिंदु मानना है। मान लीजिए बिंदु ए। अब ए बिंदु से बच्चों इतना प्रकार खोलते हुए जो हमने त्रिज्या ली थी, इतना प्रकार खोलते हुए आपको छह बार चाप इसके अंदर लगानी है। एक, दो, तीन, चार और छह समान भागों में बांटना है आपको ये पांच, और एक भाग ये हमारा बच गया है। तो अब इनको आपको मिलाना है, तो हमें अपनी नियमित षट्भुज या समषट्भुज प्राप्त हो जाएगी बच्चों। इसको मिलाना है इससे और इसको मिलाना है, यानी कि इनको सबको जो अब चाप हमने लगाई है ये सभी क्या हैं, ये सभी हमारे जो षट्भुज हैं उसकी ये समान भुजाएँ हैं। तो ये सवाल बच्चों सबसे आसान सवाल है आपकी पुस्तक में, और ये जो हमारी पुरानी पुस्तकें थी उसमें भी ये सवाल था और पेपर में भी आपके काफ़ी बार ये सवाल पूछा जाता है, इसलिए आपको ये सवाल अच्छे से आना चाहिए और सबसे आसान सवाल है ये। तो इस तरह से बच्चों आपको ये षट्भुज की नियमित षट्भुज आ जाए यहाँ पर, या समषट्भुज भी आ सकता है, सम शब्द भी आ सकता है नियमित की जगह पर, दोनों का एक ही अर्थ होता है कि जिस षट्भुज के षट्भुज यानी छह भुजाओं की आकृति के सभी कोण और सभी भुजाएँ समान हों उसे नियमित या समषट्भुज कहते हैं। ए, बी, सी, डी, ई और एफ, इस तरह से आपको इनका नाम लिखना है। तो इस तरह से आपको आज इस वीडियो में क्वेश्चन नंबर 5 वृत्त के अंतर्गत एक नियमित षट्भुज की रचना करें की रचना करना सिखाया गया। और अगर आपको सवाल अच्छे समझ में आया हो तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें ताकि आपको नई वीडियोज़ का नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे। Thank you बच्चों।